दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज के नए एपिसोड में। आज हम बात करने वाले हैं टॉपिक थ्री Lubrication System का पार्ट तीसरा हम पढ़ेंगे। पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड हमारा कंप्लीट हो गया है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंजन ऑयल फिल्टर के बारे में। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे ड्राई सम्प व्यवस्था के बारे में। इस व्यवस्था में लुब्रिकेशन ऑयल सम्प में न रहकर एक अलग टैंक में रखा जाता है। इसका सम्प लौटते हुए ऑयल गिराने के काम आता है। सम्प का ऑयल पुनः उसी टैंक में चला जाता है। इसी प्रकार व्यवस्था हवाई जहाज आदि के इंजनों में की जाती है। आप चित्र भी देख सकते हैं ड्राई सम्प व्यवस्था का, किस प्रकार से ऑयल जाता है और ऑयल गैलरी से होता हुआ real relief valve, timing gear, pressure gauge, cam shaft आप चित्र में देख सकते हैं। आगे हम बात करते हैं ऑयल प्रेशर रिलीफ वाल्व की स्थिति क्या होती है। इंजन की चाल अधिक होती है तब ऑयल पंप की चाल भी बढ़ जाती है, जिससे मेन ऑयल गैलरी में लुब्रिकेशन ऑयल का दबाव काफ़ी बढ़ जाता है। इससे इंजन के भागों के बीच ऑयल अधिक समय तक नहीं ठहर पाता है। इस दोष को दूर करने के लिए ऑयल प्रेशर रिलीफ वाल्व का प्रयोग किया जाता है। यह वाल्व ऑयल पंप में ही लगाया जाता है। प्रेशर रिलीफ वाल्व एक स्प्रिंग लोडेड वाल्व है जो तेल के दबाव में खुल जाता है। इसे निश्चित दबाव पर खोलने के लिए एडजस्ट किया जा सकता है। जब इंजन की चाल अधिक होती है तो ऑयल का दबाव अधिक होकर इस प्रेशर रिलीफ वाल्व को खोल देता है। इससे ऑयल का मार्ग और खुल जाता है। इस प्रकार ऑयल का दबाव कम हो जाता है। प्रेशर रिलीफ वाल्व द्वारा निकला ऑयल पुनः गियरों द्वारा इंजन की मेन ऑयल गैलरी में जाने लगता है। आप चित्र में भी समझ सकते हैं। ऑयल प्रेशर रिलीफ वाल्व का चित्र दिखाया गया है। यहाँ से ऑयल प्रवेश करता है और यहाँ आउटलेट के द्वारा बाहर निकल जाता है। ये दो रोटर घूमते हैं, इन्हीं की सहायता से ऑयल आगे बढ़ता है। यह है बाईपास मार्ग, यहाँ से ऑयल वापस इधर आ जाता है। आगे हम बात करते हैं oil dip stick. Oil dip stick द्वारा ऑयल चैम्बर में भरे ऑयल की सतह की जांच की जाती है। यह इंजन के ऑयल चैम्बर में एक और इस प्रकार लगी होती है कि इसका नीचे का सिरा ऑयल चैम्बर में भरे हुए ऑयल में डूबा रहे। ये एक लोहे के तार या पत्ती की बनी होती है। इस पर लो, फुल और डेंजर्स लिखा होता है तथा इसके निशान बने होते हैं।
आप ऑयल डिस्क टेप देख सकते हैं जिसके द्वारा ऑयल की जांच की जाती है। दोस्तों, आपने ट्रैक्टर के इंजनों में देखा होगा कि ऑयल को नापने के लिए एक डिस्क लगी होती है, उसको अंदर डालते हैं और साफ करते हैं। साफ करने के बाद वापस फिर अंदर डाल के उस पर देखते हैं कि ऑयल कहाँ तक भरा हुआ है। उसके ऊपर तीन अंक लिखे होते हैं, लो, फुल और डेंजर। उसी के हिसाब से हमें पता चलता है कि कितना ऑयल है इंजन में। आगे हम बात करते हैं ऑयल फिल्टर के बारे में। इंजन के सभी भागों का लुब्रिकेशन करके जब ऑयल वापस आता है तो अपने साथ इंजन के भागों से गंदगी तथा धातु के महीन कण लाता है। यदि ये गंदगी या धातु के कण पुनः ऑयल के साथ इंजन के भागों के बीच चले जाए तो रगड़कर चलने वाले भागों का शीघ्र घिसना शुरू हो जाएगा तथा गंदगी के कारण ऑयल जाने के मार्ग भी अवरुद्ध हो जाएंगे, जिससे उन सभी भागों का लुब्रिकेशन नहीं हो पाएगा। इसलिए इस गंदे तथा धातु कण मिश्रित ऑयल को साफ करने के लिए ऑयल फिल्टर का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए ऑयल पंप तथा मेन ऑयल गैलरी के बीच ऑयल फिल्टर को लगाया जाता है। ऑयल फिल्टर तीन प्रकार के होते हैं। पहला हमारा प्रकार है कार्ट्रिज टाइप, दूसरा है एज टाइप, तीसरा है सेंट्रीफ्यूगल टाइप फिल्टर। आप चित्र भी देख सकते हैं दोस्तों आप। आगे हम बात करते हैं कार्ट्रिज टाइप ऑयल फिल्टर द्वारा छनकर पुनः ऑयल इंजन के भागों में जाता है। इस फिल्टर में कागज़, नमदा तथा तार की महीन जाली का प्रयोग फिल्टर एलिमेंट के रूप में किया जाता है। ये एलिमेंट एक ऐसी केसिंग में बंद रहती है जिसमें ऑयल आने व छनकर जाने के लिए पृथक पृथक मार्ग बने हुए हैं। इसके तल में एक ड्रैगन प्लग लगा रहता है जिसे खोलकर गंदा ऑयल बाहर निकाला जा सकता है। यदि फिल्टर एलिमेंट अधिक गंदा हो गया तो उसे बदलना चाहिए। आगे हम बात करते हैं ऑयल कूलर के बारे में। जब इंजन में से होकर ऑयल वापस संप में आता है उस समय ये गर्म होता है। संप में आने पर वातावरण की ठंडी हवा से ठंडे हुए संप के संपर्क में आने से ऑयल सामान्य तापक्रम पर आ जाता है, परंतु अधिक प्रभावशाली ढंग से उसे ठंडा करने के लिए ऑयल कूलर का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए हीट एक्सचेंजर का प्रयोग किया जाता है। इससे निकलने वाले ऑयल की गर्मी पानी में चली जाती है और ऑयल ठंडा रहता है। कुछ इंजनों में क्रैंककेस के बाहर फिन्स भी लगाई जाती है और कई इंजनों में अलग से एक ऑयल रेडिएटर का प्रयोग किया जाता है। आप ऑयल कूलर का चित्र भी देख सकते हैं और समझ सकते हैं चित्र के माध्यम से। टू स्ट्रोक इंजन में लुब्रिकेशन के लिए पेट्रोल में ही मोबिल ऑयल मिलाया जाता है, जो कि इंजन में जाकर उसके भागों का लुब्रिकेशन करता है। उनमें से अलग से लुब्रिकेशन की व्यवस्था नहीं करनी पड़ती। लुब्रिकेशन की ये व्यवस्था पेट्रोलाइज सिस्टम कहलाती है। परंतु यदि इस सिस्टम के इंजन को काफ़ी देर तक खड़ा रखा जाए तो इंजन ऑयल नीचे बैठ जाता है।
ऑयल कूलर रेडिएटर टाइप देख सकते हैं आप चित्र में। पांचवा है क्रैंककेस वेंटिलेशन। इंजनों के ऑयल सम्प से दूषित गैसों को बाहर निकालने की व्यवस्था क्रैंककेस वेंटिलेशन कहलाती है। जब कंबेशन होता है तो सिलेंडर के अंदर nitrogen, carbon monoxide, carbon dioxide तथा पानी बनता है तथा फ्यूल में भी गंधक भी होता है जिससे एसिड बनता है। ये सब कंप्रेशन के समय सम्प पर आकर अपना प्रभाव डालते हैं जिससे ऑयल पतला हो जाता है। आगे हम बात करते हैं, वे जंग लगने की संभावना रहती है। इसके लिए क्रैंककेस में एक टेढ़ा पाइप फिट कर दिया जाता है जिससे दूषित गैसें बाहर निकलती रहे। इसी पाइपों को ब्रीदर पाइप भी कहते हैं। ऑयल फिल्टर प्रणाली के बारे में पढ़ेंगे आगे। इंजन ऑयल को साफ करने के लिए दो प्रकार की प्रणालियां प्रयोग में लाई जाती है। पहली है बाईपास प्रणाली, दूसरी है फुल फ्लो प्रणाली। पहला हम पढ़ेंगे बाईपास प्रणाली के बारे में। बाईपास प्रणाली में कुछ ऑयल फिल्टर से छनकर बेयरिंग आदि में जाता है। शेष ऑयल बिना छने सीधे पंप से इंजन में जाता है, जिससे यदि फिल्टर बंद भी हो जाए तो इंजन के भागों में ऑयल पहुंचता रहता है। दूसरा है फुल फ्लो प्रणाली। इसके बारे में हम पढ़ते हैं। फुल फ्लो ऑयल प्रणाली में पंप द्वारा फ्यूल ऑयल पहले फिल्टर हो जाता है तथा वहाँ से इंजन के बेयरिंग आदि में जाता है। बियरिंग से वापस ऑयल सम्प में आ जाता है। यदि किसी कारण से फिल्टर चोक हो जाए तो लुब्रिकेशन प्रणाली पर अपना कार्य बंद कर देती है। आप चित्र में भी समझ सकते हैं, दोनों प्रणालियां बताई गई है, बाईपास प्रणाली और फुल फ्लो प्रणाली। आगे हम बात करते हैं oil pressure gauge. Oil pressure lubrication system में इंजन की मेन ऑयल गैलरी में से तेल का दबाव कितना है ये पता करने के लिए ऑयल प्रेशर गेज का प्रयोग किया जाता है। ये गेज दो प्रकार के होते हैं। पहला है pressure expansion type oil pressure gauge, दूसरा है electric balancing coil type oil pressure gauge. पहला हम पढ़ेंगे pressure expansion type oil pressure gauge के बारे में। ये गेज डैशबोर्ड पर लगा रहता है तथा एक पाइप द्वारा इसका संबंध इंजन की मेन ऑयल गैलरी में कर दिया जाता है। इस प्रकार मेन ऑयल गैलरी में तेल का जो दबाव बनता है वह पाइप द्वारा डैशबोर्ड पर लगे गेज की सुई पर दबाव डालकर तेल का दबाव दर्शाता है। यदि यह गेज तेल का पर्याप्त दबाव मोटर गाड़ी चलाते समय न बताए तो ऑयल चैम्बर सम्प में से तेल की सतह देखनी चाहिए। यदि तेल कम हो तो उसे पूरा कर देना चाहिए। यदि तेल की सतह ठीक है तो पंप आदि की जांच करनी चाहिए।
आप चित्र भी देख सकते हैं pressure expansion type oil pressure gauge का। आगे बात करते हैं हम electric balancing coil type oil pressure gauge. इसमें दो यूनिट होते हैं, एक इंजन की ऑयल गैलरी में, दूसरा इंडिकेशन यूनिट डैशबोर्ड पर। इस यूनिट में एक स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट होता है जो एक रेजिस्टेंस पर चलता है। जब डायाफ्राम पर तेल का दबाव पड़ता है तो वह ऊपर उठता है और स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट को गति प्रदान करता है। इससे सर्किट में रेजिस्टेंस बचता है और करंट कम प्रभावित होता है। डैशबोर्ड यूनिट में दो कोयल होती है जो करंट की मात्रा के अनुसार आर्मेचर को संतुलित संतुलित गति देती है। इस पर लगी हुई नीडल नीडल एक डायल पर घूमती है जो तेल का दबाव प्रदर्शित करती है। आप चित्र भी देख सकते हैं दोस्तों, electric balancing coil type oil pressure gauge का। Oil pressure warning lamp, engine की आधुनिक व्यवस्था में इंजन ऑयल प्रेशर दर्शाने के लिए ऑयल प्रेशर वार्निंग लैंप का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए वार्निंग लैंप ऐसे स्थान पर लगाते हैं जहां सरलता से ऑपरेटर द्वारा देखा जा सके। मेन ऑयल गैलरी से स्टील पाइप द्वारा उसका संबंध ऑयल प्रेशर स्विच से किया जाता है। ऑयल प्रेशर स्विच को बैटरी से तथा लैंप से संबंधित संबंध करते हैं। इसे चित्र 10.18 में दिखाया गया है। जब इंजन नहीं चलता है अथवा धीमे चलता है तब warning lamp ignition switch on करने पर जल जाता है। जैसे ही इंजन चलता है तथा इंजन की चाल बढ़ती है तो वार्निंग लैंप बुझ जाना चाहिए। यदि वार्निंग लैंप बुझा रहता है तो इंजन में तेल की सतह कम होने पर उसे पूरा करना चाहिए, अन्यथा ऑयल पंप आदि की जांच करनी चाहिए। ऑयल प्रेशर वार्निंग लैंप का भी चित्र आप देख सकते हैं। आगे हम बात करते हैं इंजन का ऑयल कब बदलना चाहिए। जब इंजन का ऑयल बदलना हो तो उसे कुछ देर तक चलाना चाहिए जिससे इंजन ऑयल गर्म हो जाए। उसके बाद ड्रैगन प्लग खोलकर ऑयल किसी बर्तन में निकाल देना चाहिए। पुनः ड्रैगन प्लग कसकर सम्प में फ्लिशिंग ऑयल भरकर पुनः इंजन को चलाकर इंजन को उस तल से खंगालना चाहिए। इस तल को निकालने के बाद निश्चित मात्रा में उचित ग्रेड का विस्कोसिटी का मोबिल ऑयल भरना चाहिए। इंजन का तेल बदलते समय एयर क्लीनर का तेल भी साफ करके करने के बाद बदल देना चाहिए। अब हम पढ़ेंगे लुब्रिकेशन प्रणाली के दोष, कारण में उपचार क्या क्या है। पहला हमारा दोष है इंजन ऑयल का प्रेशर कम होना। इसका कारण हो सकता है ऑयल सम्प में ऑयल की कमी। दूसरा कारण हो सकता है ऑयल पतला है। तीसरा कारण है मेन में बिग एंड बियरिंग घिस गए हैं। चौथा कारण है ऑयल मार्गों में लीकेज है। पांचवा कारण है ऑयल प्रेशर रिलीफ वाल्व दोषपूर्ण है।
छठा है हमारा ऑयल पंप दोषपूर्ण है। सातवां है मेन ऑयल गैलरी अवरुद्ध है। आठवां है ऑयल प्रेशर गेज दोषपूर्ण है। इसका उपचार के लिए हमें ऑयल पूरा करना चाहिए, सही ग्रेड के ऑयल का प्रयोग करना चाहिए, इंजन ओवरऑलिंग करानी चाहिए, ढूंढ कर लीकेज रोकने चाहिए, प्रेशर रिलीफ वाल्व बदलना चाहिए, ऑयल पंप की जांच कर सही करनी चाहिए, फ्लशिंग ऑयल को साफ करना चाहिए, ऑयल प्रेशर गेज सही करना चाहिए। अगला हमारा दोष है वो है इंजन ऑयल का प्रेशर अधिक है तो इसका क्या कारण है। पहला कारण है ऑयल सम्प में गाढ़ा ऑयल है, गाढ़ा का मतलब अधिक मोटा। अगला है ऑयल प्रेशर रिलीफ वाल्व दोषपूर्ण है। तीसरा है प्रेशर रिलीफ वाल्व ठीक प्रकार से एडजस्ट नहीं है। चौथा है ऑयल प्रेशर गेज दोषपूर्ण है। इसका उपचार है सही ग्रेड के ऑयल का प्रयोग करना चाहिए, प्रेशर रिलीफ वाल्व बदलना चाहिए, प्रेशर रिलीफ वाल्व को ठीक प्रकार से एडजस्ट करना चाहिए, ऑयल प्रेशर गेज सही करना चाहिए। तीसरा हमारा दोष है इंजन ऑयल की अधिक खपत करता है, पिस्टन रिंग का घिसना, दूसरा है सिलेंडर का घिसना, तीसरा है इंजन बियरिंग का घिसना, चौथा है इंजन में ऑयल का लीक होना और पांचवा है वाल्व गाइड का घिसना। इसका उपचार है पहला पिस्टन रिंग बदलनी चाहिए, इंजन ओवरऑलिंग कराना चाहिए और लीकेज को रोकना चाहिए और वाल्व गाइड बदलना चाहिए। दोस्तों हमारा लुब्रिकेशन टॉपिक कंप्लीट हो गया है। आज नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे Lubrication System के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा करेंगे और उसके बाद अगला चैप्टर शुरू करेंगे। तो हमारा अगला वीडियो होगा वो Lubrication System के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर होगा। दोस्तों अगर दोस्तों आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाले नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकें। और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए स्टडी मटेरियल ला सकें। और दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ।